नमस्ते, मेरे इस YouTube channel में एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। ये जो हफ्ता है वो पोस्ट दिवाली है। दिवाली आपकी सबकी बहुत शुभ और अच्छी गई होगी। और ये जो हफ्ता है जो 15 तारीख से शुरू होने वाला है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बड़े मायने रखने वाला है, क्योंकि एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल अगर क्रॉस करता है तो निफ्टी नए हाईएस्ट तक जाने की प्रोबेबिलिटी बहुत स्ट्रांग है। उसके साथ साथ एक मैं स्टॉक देने वाला हूं जो कि एक मल्टीबैगर के तौर पे रिटर्न देता नजर आएगा। तो ये पूरा वीडियो आपको देखना है, तभी आपको समझेगा कि निफ्टी के लेवल्स क्या है। उसके साथ साथ पीसीआर के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूं। उसके साथ साथ कई सेक्टर्स है जो आउट परफॉर्मेंस देंगे वो आएगा, और उसके बाद स्टॉक तो आएगा ही। तो दोस्तों शुरू करते हैं निफ्टी के साथ। तो निफ्टी का अगर चार्ट देखते हैं, ये डेली चार्ट है। मैंने अभी पिछले जो वीडियो था ये सफेद रंग की ट्रेंड लाइन मैंने खींची थी, करेक्ट। मैंने कहा था जब तक इसके नीचे हम क्लोज नहीं देते तब तक आपको मंदी के बारे में सोचना नहीं है, बाय ऑन डिप्स वाली रणनीति अपनानी चाहिए। अभी जो करेक्शन मैं एक्सपेक्ट कर रहा था उतना भी नहीं हुआ, ये सबसे बड़ी बात है। ये जो इधर से करेक्शन आई, ये सिर्फ छोटी सी करेक्शन आ गई। इतने बड़े करेक्शन के बाद ये मूव जो आई थी वो काफी अच्छी नहीं थी। तो मुझे लग रहा था हम ये लेवल्स टेस्ट करेंगे, इसलिए मैं थोड़ा सा कॉशियस लास्ट वीडियो में देखने को मिल रहा था। पर जिस तरीके से हमने इस लेवल से ही यूटर्न लिया है, ये बहुत अच्छी बात है। तो मैंने ये नई ट्रेंड लाइन दी है। अभी हमारा सपोर्ट जो नीचे था थोड़ा सा और ऊपर आ गया। इसका मतलब क्या है, हमारी रिस्क और कम होती नजर आ रही है। और जो इंपॉर्टेंट लेवल है जिसके बारे में बात कर रहा था, ये जो लेवल है 18,200 पर टेक्निकली अगर देखा जाए तो इसका हाई जो कि लगभग 18,120 है, राउंड फिगर बोल रहा हूं, 18,120, इसका हाई है 18,123, यानी इसका मतलब है 18,130 के ऊपर अगर हम लगातार अगले हफ्ते रहते हैं तो ये हायर टॉप हायर बॉटम जो फॉर्मेशन है वो वापस एक बार होते नजर आएगा। इसका ये मतलब है कि इधर इस जगह पे जिन्होंने जिन्होंने शॉर्ट पोजीशंस ली है वो ट्रैप हो जाएंगे, और उनकी शॉर्ट कवरिंग की वजह से, समझ लीजिए मैं बार बार कहता हूं, इनकी शॉर्ट कवरिंग की वजह से हम वापस एक बार 18,600 जो कि पहला टॉप था, स्विंग टॉप था, वो भी निकलते नजर आएंगे। तो अंडर करंट काफी स्ट्रांग है और इधर से एक अच्छी मूव आपको आते हुए देखने को मिल जानी चाहिए। अभी जाते हैं बैंक निफ्टी पे।
अच्छा, सपोर्ट कहाँ है हमने ये देखा नहीं है, तो सपोर्ट 17,800 टेक्निकली देखा जाए जो इसका बॉटम है, पर ट्रेंड लाइन की वैल्यू अगर देखते हैं तो ट्रेंड लाइन की वैल्यू अगले हफ्ते के लिए लगभग आती है 18,750। तो 18,750, 18,800 बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा। इसके आसपास अगर मिलता है तो प्रैक्टिकली जीरो रिस्क के साथ आप बाय कर सकोगे। और रिवॉर्ड्स कितने हैं तो 18,250, 150 के ऊपर अगर रहता है कंसिस्टेंटली तो मैं कहता हूं कि 18,500, 18,600 के levels risk to reward ratio बहुत बेहतरीन होगा। और ये हम अभी कंफर्म करेंगे ऑप्शन चेन डेटा के साथ। चलो दोस्तों, तो ऑप्शन चेन डेटा पे पास जाएंगे और ये रहा निफ्टी का ऑप्शन चेन डेटा। अगर हम अभी देखते हैं तो सबसे बड़ा OI अगले हफ्ते के लिए जो कि गुरुवार को खत्म होगा, 18 तारीख को खत्म होगा, 1 लाख का OI 18,000 पे है। टेक्निकली सपोर्ट 17,850 पे है, पर डेरिवेटिव डेटा सपोर्ट 18,000, यानी इधर से करंट क्लोज क्या है 18,110, राउंड फिगर बात कर रहा हूं। तो 110 पॉइंट नीचे ही आपका सपोर्ट है, इसके नीचे जाने की उम्मीद ही नहीं है। अगर इसके नीचे जाते हैं तो फिर मैं वापस एक बार देखूंगा कि वो ट्रेंड लाइन वैल्यू क्या है क्या नहीं है, पर अभी के लिए मैं मानता हूं 18,000 के नीचे जाने की भी प्रोबेबिलिटी ना के बराबर है। बहुत बढ़िया सेटअप देखने को मिल रहा है। 110 पॉइंट की अभी 110 पॉइंट नीचे हमारा सपोर्ट है, तो जो कुछ इंट्रा वीक करेक्शन आएगा 18,000 के आसपास आपको बाय करना है। 18,000 के नीचे का स्टॉप लॉस रहेगा ट्रेडिंग व्यू के हिसाब से। और ऊपर में कहां जाएंगे अभी ये देखते हैं। अभी सबसे बड़ा OI जो देखने को मिल रहा है वो सीधा 18,300 है, 60,000। तो मेरा मानना है कि जब तक 18,000 नहीं निकलता है तब तक 18,000 के, और जैसे जैसे हम 18,300 के नजदीक जाएंगे इधर से शॉर्ट कवरिंग की वजह से लोग पोजीशंस 18,300 के कट करके 400 500 में चलते नजर आएंगे, और यही शॉर्ट कवरिंग रैली आपको नए हाइज का जन्म लेते हुए हम देखेंगे। तो दोस्तों ये बहुत इंटरेस्टिंग हफ्ता रहने वाला है, बहुत बड़े अपॉर्चुनिटीज आएंगे। शॉर्ट हफ्ता है पर बहुत इंपॉर्टेंट वाला हफ्ता है। अभी हम देखते हैं बैंक निफ्टी। <clears throat> बैंक निफ्टी का चार्ट देखते हैं तो कोई अच्छी चार्ट पैटर्न नहीं है, पर एक ही अच्छी बात है, हम ये जो पैनिक क्लोज है उसके बहुत नीचे है, तो इधर से एक पुल बैक एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बड़ी मूव बैंक निफ्टी नहीं देने वाला, तो इधर से जो पुल बैक आएगा जो कि 39,500, 40,000 के आसपास के लेवल्स देखने को मिलेंगे, तो ये कंट्रीब्यूट करेंगे निफ्टी के लिए और ऊपर जाने के लिए। और कौन से कौन से सेक्टर्स होंगे इसके बारे में बिल्कुल हम ध्यान देंगे।
तो बैंक निफ्टी के लिए जो सपोर्ट है वो अभी 38,350 का सपोर्ट है। हम 38,700, यानी इधर से सपोर्ट दूर नहीं है। तो इधर जो करेक्शन आएगा तो आपको बाय करना है। आपका स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस 18,300 का होना चाहिए। मैं स्पॉट निफ्टी के बारे में बात कर रहा हूँ। 38,300 के सपोर्ट के नीचे 38,300 ये आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए, 38,300। और ऊपर में 39,500 एक पहला पड़ाव रहेगा और उसके बाद 40,000 ये आपको देखने को मिलेगा। 40,000 के ऊपर वापस एक बार जो पुराने वाला मूव था वैसे आपको देखने को मिलेगा। पर अभी के लिए करंट लेवल से 40,000 के आसपास भी मिलता है तो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो बहुत अच्छा है। अभी हम जाते हैं सेक्टर्स के ओर। सेक्टर्स में पहला जो सेक्टर मुझे जो अच्छा लगता है वो है निफ्टी IT. मैं ये वीकली चार्ट दिखाता हूं। अगर हम ये देखते हैं तो ये छोटा सा करेक्शन आ गया, मार्केट में काफी अच्छा करेक्शन आ गया। और अगर हम देखते हैं तो इधर कंसोलिडेशन हुआ और इधर से वापस वॉल्यूम के साथ, ये देखिए वॉल्यूम बढ़ते हुए, वॉल्यूम से ये स्टॉक, ये इंडेक्स ऊपर जा रहा है। तो आपको IT stocks, frontline और मिड कैप दोनों में देखना चाहिए, उधर आपको बिल्कुल आउट परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। दूसरा जो सेक्टर है जो कि सपोर्ट पे है, निफ्टी फार्मा। फार्मा इंडेक्स देखिए तो बिल्कुल सपोर्ट किया है, इधर रिस्क बहुत कम है। तो आपको जो फार्मा स्टॉक्स इस निफ्टी के करेक्शन में कम से कम करेक्ट हुए हैं उधर आपको ज्यादा मूव देखने को मिलेगा। तो ऐसे स्टॉक्स ढूंढिए जो फार्मा इंडेक्स में कम से कम गिरे हैं और इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस तोड़ते नजर आ रहे हैं, उधर आपको फार्मा स्टॉक्स परफॉर्मेंस देंगे। तीसरा सेक्टर रहेगा निफ्टी ऑटो। निफ्टी ऑटो ने करेक्शन में कंट्रीब्यूट ही नहीं किया। जो लॉन्ग टर्म चार्ट्स के हिसाब से जिस तरीके से हमने अपमूव दिलाई है बिल्कुल बहुत स्ट्रांग है। ये ऑल टाइम हाईज जो इधर रजिस्टर किए थे 2017-18 में, दिसंबर 2017 जनवरी 2018, उसके बाद हम वापस एक बार वही लेवल्स पे आए। अच्छा खासा टाइम करेक्शन हो रहा है, पर जब ये 12,000 के ऊपर ट्रेड करना चालू कर देंगे हम निफ्टी ऑटो, तो बहुत बड़ी मूव देखने को मिलेगी। तो आपको निफ्टी ऑटो में आपको ध्यान देना चाहिए, थोड़ा सा साइडवेज रहेगा शायद, पर ये एक कंट्रीब्यूटर हो सकता है इस हफ्ते नहीं, में भी अगले हफ्ते, जहां पे आपको ऑटो स्टॉक्स आउट परफॉर्मेंस दिलाते नजर आएंगे। अभी ऑटो स्टॉक्स में आप स्टॉक स्पेसिफिक देखिए, जिन जिन स्टॉक्स ने ये करेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं किया है, यानी मार्केट नीचे गया है पर ऑटो स्टॉक्स ऊपर गए, उन स्टॉक्स पे ध्यान देना है, गिरे हुए स्टॉक्स पे मत देना, क्योंकि आउट परफॉर्मेंस वही होंगे जहां पे स्ट्रेंथ देखने को मिल रही थी, उधर ही स्ट्रेंथ देखने को मिलेगी।
तीसरा रहेगा Nifty metals. Next sector Nifty metals में मानता हूं थोड़ा सा साइडवेज होगा। सी स्टॉक स्पेसिफिक मुझे लगता है कि इंडेक्स के हिसाब से इधर भी करेक्टिव रैली नहीं देखने को मिली। इधर ऐसे स्टॉक्स देखने चाहिए जहां पे अच्छे खासे करेक्शंस आए, नीचे में ब्रेकडाउन देखने को मिला पर फिर भी ऊपर आया, बेयर ट्रैप जहां जहां पे हुए हैं वो स्टॉक्स देखिए मेटल्स में। इतने सारे हमने सेक्टर्स देखे, यहीं पे आपको पार्टिसिपेशन मिलेगा। कंजम्पशन में, एफएमसीजी में अभी कुछ नहीं है, और एफएमसीजी में बराबर इधर ज्यादा कुछ देखने को नहीं मिलेगा। वो मार्केट पार्टिसिपेंट रहेंगे, थोड़ा सा अंडर परफॉर्मेंस बाकी के सेक्टर्स में देखने को मिलेगा। अभी हम आते हैं पीसीआर पे। पीसीआर का चार्ट देखिए, ये बाइंग लेवल्स थी, मैं हमेशा बोलता हूं ये बाइंग लेवल्स रहेगी। और जिन्होंने जिन्होंने मेरे पीसीआर का वीडियो जो ऊपर लिंक पे दिया गया है वो देखा है, उन्होंने बिल्कुल एक्यूमुलेट किया होगा मीडियम टर्म आउटलुक के हिसाब से। और देखिए पहली बार हम येलो लाइन के ऊपर कंसिस्टेंटली रह रहे हैं, और जैसे जैसे हम वापस एक बार 1.5 1.6 पे जाएंगे वहां पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी है, क्योंकि जो साइडवेज की जो बात कर रहा था, मैंने पिछले वीडियो में भी कहा था, पिछले हफ्ते भी कहा था कि हम शायद मिड दिसंबर तक हम एक साइडवेज जोन में चले जाएंगे, एक टाइम करेक्शन में चले जाएंगे, जो कि एक मीडियम लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो मेरा मानना है कि 1.5 के ऊपर आपको थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए इस बार। तो अभी आप और एक्यूमुलेट कर सकते हैं डिप्स पे, और 1.5 1.6 इसके आसपास आते हैं तो आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए। तो ये रहा पीसीआर का डेटा। पीसीआर बहुत ही शानदार है, अभी भी आपको हेडरूम काफी है, सपोर्ट नजदीक है, तो मेरा मानना है कि आपके जो लॉन्ग पोजीशंस है बिल्कुल बनाए रखे, इसमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। अब आते हैं एमसीएक्स पे। पहले हम देखते हैं क्रूड ऑयल का चार्ट देखते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इधर ब्रेकआउट दिया था, ये सपोर्ट्स होल्ड करते हैं क्या नहीं। अगर किसी को बाय करना है तो इसके नजदीक बाय करना है। ये वैल्यू आती है 5780 के आसपास, आपका स्टॉप लॉस रहेगा 5500, यानी 200 पॉइंट का रिस्क लेके अगर किसी को पोजीशंस लेनी है लेनी चाहिए। मुझे लगता है जो चार्ट पैटर्न है ये बहुत बढ़िया है। जब भी ब्रेकआउट आता है उधर टेस्टिंग के लिए एक बार आता है, और अगर टेस्टिंग करके निकलता है तो आपको बड़ी अपमूव क्रूड में देखने को मिलेगी। तो ये सपोर्ट जो पहला रेजिस्टेंस था वो अभी सपोर्ट का काम करेगा, और इधर से आपको वापस एक बार 7500 के लेवल्स आते दिनों में देखने को मिल सकते हैं। पर जो आपको मैं बाय करने के लिए कहा लेवल, आप वापस थोड़ा सा रिवाइंड करके देखिए, मैंने जो लेवल कही उधर बाय करना है। 200 पॉइंट के नीचे आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए क्लोजिंग बेसिस पे, और अगर हम ये होल्ड करते हैं तो आते महीनों में आपको 7500 के लेवल्स क्रूड पे देखने को मिलेंगे। स्टॉप लॉस है 5500 डेली क्लोजिंग बेसिस के ऊपर। अभी गोल्ड देखेंगे, गोल्ड का चार्ट देखते हैं तो एक बेस बिल्डिंग फॉर्मेशन हो चुका है, एक अपमूव देखने को मिल सकती है, पर अगेन मार्केट आउट परफॉर्मेंस नहीं होगी, पर शायद हम और थोड़ा सा ऊपर जाते हुए देखेंगे। तो मेरा मानना है कि आपको 52,000 के आसपास के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं आते दिनों में। तो अगर आपके लॉन्ग टर्म के पोजीशंस है तो बिल्कुल बनाए रखें। फ्रेश पोजीशंस लेने की सजेशन नहीं है, क्योंकि गोल्ड वैसे इक्विटी को अंडर परफॉर्म करते नजर आएगा, पर गोल्ड भी बढ़ने की प्रोबेबिलिटी है। सिल्वर की बात करें, सिल्वर में भी एक अपमूव देखने को मिलेगा। मेरा मानना है कि एक अच्छा बेस जो मैंने पिछली बार कहा था 58,000 के आसपास के 58, 200, 250 के आसपास, उधर से एक अच्छा अपमूव आया है। ये अपमूव कंटिन्यू हो सकता है 70,000, 72,500 तक। तो ये लेवल्स रहेंगे टारगेट्स के लिए अगर किसी के medium term long term outlook से पोजीशंस है तो। अभी हम जाएंगे नेक्स्ट जो है वर्ल्ड इंडाइसेस, डाउ जोन्स का चार्ट देखेंगे। डाउ जोन्स का अगर चार्ट देखते हैं, बढ़िया चार्ट पैटर्न है, अभी भी कोई मंदी के संकेत नहीं है। जो हमने पिछला स्विंग टॉप क्रॉस किया था उसके ऊपर वापस वही टेस्ट करते नजर आएंगे। जब तक हम अभी 35,500 ये जब तक हम नीचे में तोड़ते नहीं है तब तक बुलिश मोमेंटम बिल्कुल बनाए रहेगा। जो उधर इन्फ्लेशन चल रहा है, उधर जो परेशानी है वो सब ओवरकम होगी। मेरा मानना है कि ये सब कंसिडर्ड है, बिल्ट इन है चार्ट्स के ऊपर, प्राइस के ऊपर। तो थोड़े से करेक्शन में वापस एक बार करेक्ट होके एक अपमूव देखने को जरूर मिल जाना चाहिए। तो WorldMarkets में भी कुछ डरावना सिग्नल बिल्कुल नहीं है। और वैसे भी अगर एशियन मार्केट देखें तो वो आउट परफॉर्मेंस दिलाते नजर आ रहे हैं और आते रहेंगे। नेक्स्ट जो चीज है वो है रूपी डॉलर। अगर हम रूपी डॉलर का चार्ट देखते हैं तो मुझे लगता है कि हम रेंज बाउंड है और जिस रेंज में है वो रेंज रहेगी लगभग 7350 और 75, इस रेंज में ट्रेड करते नजर आएंगे। कुछ बड़ी अप मूव या डाउन मूव रूपी डॉलर में देखने को नहीं मिलेगी, डॉलर में नहीं देखने को मिलेगी, तो ये रेंज बाउंड ही रहेगा। दोस्तों अभी हम जाते हैं स्टॉक स्पेसिफिक पे, करेक्ट। तो जो इस बार मैं स्टॉक लाया हूं, जो मैंने पहले भी डिस्कस कर चुका हूं, KTK bank. अभी मैं एक ट्रेंड लाइन खींच रहा हूं, ये जरूर देखना मैं क्या कर रहा हूं। ये दो हाइज ज्वाइन कर रहा हूं और इसको मैं पर्पसली रेड कलर से ज्वाइन कर रहा हूं। ये जो नेकलाइन है, अभी ये नेकलाइन क्यों कह रहा है, मैं जिन्होंने Technical analysis का वर्कशॉप किया है। अच्छा, इस पे मुझे बहुत अच्छी ये याद आ गया जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं मेरे Website पे जाता हूं और ये समझ लेना कि this is your last chance. ये जो आपको देखने को मिल रहा है दिसंबर महीने का वर्कशॉप, ये 17,000 प्लस जीएसटी में है। जनवरी से हमारी यही फी 25,000 प्लस जीएसटी में होने वाली है। तो this is your last chance to learn in 17,000 plus GST. उसमें भी शायद अर्ली बर्ड डिस्काउंट है, तो आप जाइए ट्रेनिंग में, इधर क्लिक कीजिएगा
ग्रीटिंग्स, मेरा नाम आशीष केलकर है और मैं आपका kiranjadhav.com पे स्वागत करता हूं।
और अगर आप नीचे देखते हो तो दिसंबर वाली बैच है वो 17,000 है और 27 नवंबर तो क्या टाइम है, 27 नवंबर तक आपको 2,000 रुपीज अर्ली बर्ड डिस्काउंट मिल रहा है। तो ये ट्रेनिंग कर लेनी चाहिए। और इसमें सबसे बढ़िया बात मैं बार बार कहता हूं, जिन्होंने इसके पहले नहीं देखा है, ये मनी बैक गारंटी है। इधर क्लिक कीजिए, ये जो लिखा है ये पूरा पढ़िए, समझ लीजिएगा कि किस तरीके से आपको ये पूरा का पूरा मनी बैक गारंटी के साथ आप सीख सकते हो। तो ये बैच है, ये मिस नहीं करनी चाहिए आपको। और इसमें और भी चीजें हैं, why should you learn technical analysis, ये सब पढ़िए और आप जानिए कि आपका एडवांटेज पढ़ने से क्या मिलने वाला है। तो ये money back 100% money back guarantee है, इसका एडवांटेज लीजिए पर पढ़िए। ओके, आप ये पढ़ने से मैं जो कन्विक्शन से साथ बात करता हूं वो आप रिलेट कर पाओगे, और जब ये रिलेट करोगे तो आपको पता चलेगा कि कितनी बड़ी अपमूव है। तो आते हैं वापस एक बार KTK bank पे। दोस्तों, ये एक ट्रेंड रिवर्सल प्राइस पैटर्न है, हमें देखने को मिल रही है। हमने 2000, ये क्या कब का है देखिए, 2019, नवंबर 2019, उधर से आज तक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोजिंग नहीं मिली थी। ये पहली बार इसके ऊपर क्लोजिंग मिली है। वॉल्यूम्स देखिए, रिकॉर्ड वॉल्यूम्स। तो इंटरनली जिसको मालूम है कुछ अच्छा होने वाला है इस कंपनी के बारे में, उन्होंने बाय किया है। ये pattern trend reversal price pattern है। इसका टारगेट जिन्होंने हमारा वर्कशॉप किया है उनके पास तो है ही है, पर इधर अगर आपने नहीं किया है तो आपको मैं सिर्फ स्टॉप लॉस बता रहा हूं। आप 77 पे बाय कीजिएगा, 70 रुपए का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए वीकली क्लोजिंग बेसिस के हिसाब से। कहां पे वीकली क्लोजिंग, यानी कभी भी वीकेंड के का क्लोजिंग अगर आप देखते हैं 70 के नीचे, तो वो 7 रुपए के रिस्क से आप बिल्कुल डिलीवरी बेस्ड बाइंग कीजिएगा। टारगेट्स बहुत बड़े हैं, 7 रुपए का रिस्क है और मैं मानता हूं कि आपके टारगेट्स बहुत बड़े हैं। और ये जिन्होंने जिन्होंने Technical analysis का वर्कशॉप किया है उनको कैलकुलेशन करना आता है कि क्या प्राइस टारगेट है प्रिसाइज, और ये मिनिमम पॉसिबल टारगेट रहेगा। उसके साथ साथ उनको ये भी पता चलेगा कि ये टारगेट कितने दिनों में आने वाला है। तो दोस्तों, हमारा जो फ्री सर्विस है, जो चार्ट स्टडी हम कहते हैं, आप आपका स्टडी भेजिए study@kiranjadhav.com, इस ईमेल आईडी पे आप भेजिए विद टाइम टारगेट्स। चलो देखते हैं कि कितने जन एग्जैक्ट स्टडी करते हैं। और ये टारगेट आने के लिए मेरी प्रोबेबिलिटी 95% की देखने को मिलेगी। रिस्क 7 रुपए का है, मैंने स्टॉप लॉस तो बता दिया, थोड़ा सा डीप डाउन है, तो डीप डाउन वाला 7 रुपए है। अगर ये स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया तो मैं बाहर निकलूंगा। और टारगेट्स बड़े हैं, मैं जब तक टारगेट्स नहीं आता है तब स्टॉप लॉस और उसके बाद ट्रेलिंग स्टॉप लॉस और मिनिमम पॉसिबल टारगेट की ओर चलते नजर आएंगे। मिनिमम पॉसिबल टारगेट ही बड़ा है, रिस्क आरआर रेशियो भी उस स्टडी में भेजिएगा। ये वीकेंड का होमवर्क है, ये सबसे बड़ा वाला होमवर्क रहेगा। ओके, इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो मैं इधर खत्म करता हूं, आपकी इजाजत लेना चाहता हूं। अगले रविवार को वापस मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, आज्ञा दीजिए। Thank you so much.